Body pain causes, शरीर में लगातार होता रहता है दर्द, तो जाने क्या हो सकती है वजह। Body pain causes, शरीर में आमतौर पर तभी दर्द होता है जब हम किसी बीमारी से पीड़ित हों या फिर बिजी शेड्यूल की वजह से थक गए होते हैं। हालांकि पर्याप्त आराम और पूरी नींद लेने के बावजूद बदन दर्द हो तो इसके पीछे ये आठ कारण हो सकते हैं। आइए जानें बदन दर्द के पीछे क्या कारण हो सकते हैं। एक, नींद की कमी। रोज छह से आठ घंटे की नींद लेना जरूरी है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस दौरान हमारा शरीर सोते समय अपने ऊर्जा संसाधनों को दोबारा उत्पन्न करता है और आपको तरोताजा करता है। अगर नींद पूरी नहीं होगी तो आप ऊर्जा की कमी महसूस करेंगे, जिससे दर्द भी हो सकता है। टू, पानी की कमी। आप इस बात का एहसास शायद ही हो, लेकिन शरीर में पानी की कमी दर्द का कारण बन सकते हैं। अगर आप पर्याप्त पानी नहीं पीते हैं तो शरीर में पानी का स्तर कम होने लगता है, जिससे आप थका हुआ और बदन दर्द महसूस करते हैं। तीन, आप तनाव में हैं। आप सोच भी नहीं सकते कि तनाव आपको किस किस तरह प्रभावित कर सकता है। लाइफस्टाइल में अगर लगातार तनाव रहता है तो इससे शरीर थक जाता है और जल्दी बूढ़ा होने लगता है, जिसकी वजह से आपकी इम्यूनिटी का स्तर कम होता है, आप कमजोर महसूस करते हैं और बदन दर्द भी हो सकता है। चार, आयरन की कमी। आयरन रक्त में एक महत्वपूर्ण तत्व है और इसकी कमी से शरीर के विभिन्न भागों में ऑक्सीजन और पोषक तत्वों की मात्रा कम हो जाती है। यह जाहिर तौर पर आपको हर तरफ थकान और दर्द महसूस कराता है। पाँच, विटामिन डी की कमी। हमारे शरीर के सही तरीके से काम करने के लिए उसे विटामिन डी की जरूरत पड़ती है। अगर शरीर को विटामिन डी की सही मात्रा न मिले तो ये बदन दर्द का कारण बनने लगता है। छह, आर्थराइटिस। शरीर में सूजन या आर्थराइटिस कई तरह के दर्द का कारण बनता है। सात, फटीग सिंड्रोम। अगर पर्याप्त आराम और नींद के बाद भी थकान दूर नहीं होता तो आपको फौरन डॉक्टर से सलाह करनी चाहिए। इसके पीछे की वजह क्रॉनिक फटीग सिंड्रोम भी हो सकता है। आठ, सर्दी और खांसी। शरीर में दर्द वायरल इन्फेक्शन का एक आम लक्षण है।
सर्दी खांसी या फ्लू की वजह से भी पूरे बदन में दर्द होता है। दोस्तों, Artharisun active capsule के बारे में जानते हैं। Artharisun active capsule का प्रस्तुतकर्ता हर्ब्स एंड ड्रग्स कंपनी है। ये कैप्सूल आपका joint pain, injury pain, rheumatoid arthritis, sciatica pain, sports injury pain and muscular pain और ढेर सारा दर्द में आपका काम आते हैं। नमस्कार दोस्तों, बिना बात के वीडियो स्टार्ट करता है। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, वीडियो को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक और शेयर करना, क्योंकि आप बाद में भूल जाते हैं। Artharisun active capsule बहुत ही महत्वपूर्ण है। जानते हैं इंग्रेडिएंट्स के बारे में। गुगुल कोई रोगों को दूर करने में लाभकारी होता है। खास तौर पर इसको सूजन, दर्द, जोड़ों का दर्द, गैस, पथरी, बवासीर, पुरानी खांसी, सेक्स पावर में बढ़ोतरी, दमा, फेफड़े की सूजन आदि रोगों को दूर करने में लाभकारी होता है। एरंडा बीज, अरंडी के बीजों में oleic acid, ricinoleic acid, linoleic acid और अन्य फैटी एसिड प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। ये सभी गठिया से संबंधित बीमारियों के इलाज में बेहद प्रभावी हैं। अरंडी के बीज वास्तव में गठिया के इलाज में प्रभावी है। गठिया एक विशिष्ट स्थिति है जो दर्द, जलन और जोड़ों में अचानक सूजन पैदा कर सकती है। पिपली, पिप्पाली, ब्रोंकाइटिस से लेकर अस्थमा और खांसी से लेकर गले की खराश तक पिपली कई फेफड़ों की समस्याओं के इलाज में बहुत प्रभावी है। इसकी एंटीऑक्सीडेंट क्षमता विभिन्न सांस संबंधी समस्याओं का इलाज करती है। शाला की सैलकी एक बहुत ही उत्तम जड़ी बूटी है जिसका प्रयोग रोगों को ठीक करने में किया जाता है। शाला की का प्रयोग जोड़ों के दर्द और सूजन की परेशानी को ठीक करने के लिए किया करते हैं। इसके अलावा इस्तेमाल अन्य कई तरह की बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है। गोक्षुरा, गोक्ष, गोक्षुरा का उपयोग व्यायाम से शरीर मजबूत बनाने का अभ्यास के लिए किया जा सकता है। मूत्रवर्धक गतिविधियों एक कामोद्दीपक के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। पीसीओएस से पीड़ित महिलाओं के लिए उपयोगी है। गोक्षुरा त्वचा की बीमारियों का इलाज करता है। गोक्षुरा को एंटी एजिंग एजेंट के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। गोक्षुरा पौरुष ग्रंथि विकारों का इलाज करता है।
गोक्षूरा दिल की समस्याओं को ठीक करने में मदद करता है, मस्तिष्क समारोह में सुधार करता है। सौंठ, सुंठी, जुकाम से राहत, वजन कम करने के लिए, पेट की जलन से राहत, सिरदर्द में भी सौंठ के फायदे देखे जा सकते हैं। छाती में दर्द के लिए, चयापचय के लिए, सूजन को कम करना। सौंठ का सेवन माइग्रेन की समस्या से राहत दिलाने का काम कर सकता है। कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी पर भी सौंठ के सकारात्मक परिणाम देखे जा सकते हैं। गर्भावस्था में सौंठ का सेवन लाभकारी परिणाम दे सकता है। सौंठ फाइबर से समृद्ध होता है, जो पाचन क्रिया में सुधार का काम कर सकता है। इम्यूनिटी सिस्टम के लिए सौंठ का सेवन मधुमेह की समस्या से निजात दिलाने सकता है। दांत दर्द से राहत, यूरिन इन्फेक्शन के लिए, पेट फूलने की समस्या के लिए, जिंजर बाथ के लिए। Artharisun capsule दिन में दो बार भोजन के बाद एक गिलास गुनगुने गर्म पानी के साथ लेना है। दोस्त, सदा हेल्दी फूड खाना, दिन में दो से चार लीटर पानी पीना और टाइम पर खाए और टाइम पर सोए और एक्सरसाइज जरूर करें।